Hi everyone, I am Neha. Hope you all are doing really well. So आज के प्रोजेक्ट के लिए मैंने ये सिफॉन साड़ी लिया। आप यहाँ पे जॉर्जेट फैब्रिक भी ले सकते हैं। सिमिलर साड़ी बाय करने के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। आप ओनली टू नाइन नाइन में इसे परचेज़ कर सकते हैं। Now let's get into the video.
यहाँ हमारा नीचे बॉटम फ्लेयर में फोर मीटर फैब्रिक यूज़ होगा, तो हमें साड़ी को कुछ इस वे से फोल्ड करना है। देन जो आप देख सकते हैं एक हमारी ओपन साइड है एंड एक हमारी फोल्डेड साइड है। तो फोल्डेड साइड के कॉर्नर पे हमें अपना वेस्ट रेडियस यानी कि वेस्ट राउंड मार्क करना है। तो मेजिंग टेप को कॉर्नर पर रखते हुए अपना वेस्ट राउंड मार्क करेंगे। देन हम अपना लेंथ मार्क करेंगे, आपको कितना लेंथ चाहिए। टेप को कॉर्नर पे रखते हुए फुल मेज़र करके हम गोलाई में मार्किंग करेंगे। यहाँ कॉर्नर से हम अपना वेस्ट रेडियस मार्क करेंगे, वेस्ट राउंड। तो यहाँ पे हम फुल सर्कल स्कर्ट बना रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा वेस्ट राउंड है twenty six inches plus two inch हम उसमें लूजिंग के लिए ऐड करेंगे, प्लस फोर इंचेस हम साइड मार्जिन के लिए ऐड करेंगे, जो कि वन वन इंच हमारा साइड मार्जिन में जाएगा। तो यहाँ पे हमारा थर्टी टू इंचेस आ रहा है। उसे हमें सिक्स पॉइंट टू एट से डिवाइड करना है, जो कि हमारा फुल सर्कल का फॉर्मूला है। तो ये हमारा सबके लिए सेम रहेगा। तो यहाँ पे मेरा फाइव इंचेस आ रहा है। तो टेप को कॉर्नर पे फाइव इंच पे रखते हुए हमें पूरी गोलाई राउंड में मार्किंग करनी है। अब यहाँ वेस्ट से नीचे हम अपनी लेंथ मार्क करेंगे। तो मैं यहाँ पे अबव एंकल लेंथ रखूँगी। तो ये मेरी थर्टी टू इंचेस आ रही है। उसमें प्लस वन इंच करूँगी, जो कि नीचे हमारा हैम फोल्डिंग में जाएगा। अब हमें टेप को कॉर्नर पे रखते हुए इसे फुल मेज़र करना है। तो ये मेरा थर्टी एट इंचेस आ रहा है। तो पूरी गोलाई राउंड में हम थर्टी एट इंच पे मार्क कर लेंगे। यहाँ वेस्ट में क्वार्टर इंच मार्जिन लेते हुए कट करेंगे। यहाँ फुल सर्कल कट करने के बाद आप इसे अगर वेयर करेंगे तो नीचे हमारा बॉटम हेम में इरेगुलर फैब्रिक होता है, तो इसे हमें स्ट्रेट हैंग करके वो कट करना होता है। अब हम इसके अंदर के अंडर स्कर्ट यानी कि लाइनिंग स्कर्ट कट करेंगे। इसके लिए मैंने टू मीटर सेंटून फैब्रिक लिया है, जिसे मैंने सिंगल फोल्ड करके रखा है। अब यहाँ फोल्डेड साइड से हम अपना वेस्ट रेडियस मार्क करना है। तो यहाँ पे मैं हाफ सर्कल स्कर्ट बनाऊँगी। तो यहाँ पे भी सेम जितना हमारा वेस्ट राउंड है twenty six inches plus two inch उसमें loosening plus four inches margin के लिए लेंगे। पर यहाँ पे हम थर्टी टू इंचेस को थ्री पॉइंट वन फोर से डिवाइड करेंगे। ये हमारा हाफ सर्कल का फार्मूला है। तो यहाँ पे मेरा टेन पॉइंट वन इंचेस आया है। तो सेम टेप को कॉर्नर पे रखते हुए टेन पॉइंट वन इंच पे हम राउंड में मार्क करेंगे। अब यहाँ से हम अपनी लाइनिंग स्कर्ट की लेंथ मार्क करेंगे। तो आउटर स्कर्ट की लेंथ हमने थर्टी थ्री इंचेस ली थी, उसमें माइनस थ्री इंच करके हम लाइनिंग में लेंगे। तो मैं यहाँ पे थर्टी इंचेस पे मार्क करूँगी। अब हमें यहाँ पे इसे फुल मेज़र करना है, हमारा कितना आ रहा है। तो यहाँ पे मेरा फोर्टी पॉइंट वन इंचेस आ रहा है। तो टेप को कॉर्नर से फोर्टी पॉइंट वन इंच पे रखते हुए गोलाई में मार्क करेंगे।
यहाँ वेस्ट में क्वार्टर इंच मार्जिन लेते हुए कट करें। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हमारी ओपन साइड है, एक फोल्डेड साइड है, तो इस फोल्डेड साइड को भी हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे front and back two piece cut हो जाएंगे लाइनिंग के। अब हम लाइनिंग में अपना टॉप पार्ट कट करेंगे। तो यहाँ मैंने फैब्रिक को सिंगल फोल्ड करके रखा है, इसे एक और बार फोल्ड कर लें। अब यहाँ फोल्डेड साइड से हमें मार्किंग करनी है, तो यहाँ के टॉप की लेंथ मैं फोर्टीन इंचेस रखूँगी, प्लस वन इंच करेंगे तो मैं यहाँ पे फिफ्टीन इंच लूँगी। यहाँ ऊपर से हम हाफ इंच मार्जिन के लिए मार्क कर लेंगे। यहाँ पे आप अपनी शोल्डर विड्थ मार्क करेंगे, तो मेरी यहाँ पे थर्टीन पॉइंट फाइव इंचेज़ है, उसमें प्लस हाफ इंच में मार्जिन के लिए ऐड करूँगी तो आएगा हमारा फोर्टीन इंचेस। उसका हमें यहाँ पे हाफ लेना है तो सेवन इंच पे मार्क कर लेंगे। यहाँ नेक विड्थ हम थ्री पॉइंट फाइव इंचेस रखेंगे। सेम आर्मोल लेंथ भी हम सेवन इंचेस लेंगे। यहाँ ऊपर से हाफ इंच हम शोल्डर ड्रॉप के लिए मार्क करेंगे।
यहाँ पे हम अपना चेस्ट राउंड मार्क करेंगे जो कि मेरा है thirty three inches, plus one inch उसमें लूजिंग के लिए ऐड करेंगे तो हमारा आएगा थर्टी फोर इंचेस। उसका हमें फोर्थ पार्ट लेना है तो मैं एट पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर लूँगी। यहाँ पे हम अपना वेस्ट राउंड मार्क करेंगे जो कि हमारा था twenty six inches, plus two inch उसमें लूजिंग के लिए ऐड करेंगे, उसका भी हमें फोर्थ पार्ट लेना है तो हमारा आएगा सेवन इंचेस। उसमें प्लस वन इंच वेस्ट आर्ट के लिए लेंगे और एट इंच पे मार्क कर लेंगे। आर्मोल कर्व की मार्किंग करेंगे, इसका मिड पॉइंट मार्क करें, देन हाफ इंच अंदर की तरफ लेते हुए हम अपना फ्रंट आर्मोल का मार्किंग करेंगे। यहाँ मैं फ्रेंच कर्व स्केल का यूज़ कर रही हूँ, आप फ्री हैंड भी मार्क कर सकते हैं। हल्का बाहर की साइड लेते हुए बैक आर्मोल की मार्किंग करेंगे। अब शोल्डर से नीचे हमें यहाँ पे अपना बस्ट पॉइंट यानी कि एपेक्स पॉइंट मार्क करना है। ये हमारा शोल्डर टू निप्पल लेंथ होती है, तो ये मेरी टेन इंचेस है। यहाँ से नीचे वन इंच लेंगे। अब यहाँ पे हम अपना डांट विड्थ मार्क करेंगे। इसके लिए आपका जितना भी चेस्ट राउंड है उसका आपको ट्वेल्थ पार्ट लेना है। तो मेरा है thirty three inches plus one inch हमने लूजिंग के लिए लिया था, थर्टी फोर इंचेस, उसका हम ट्वेल्थ पार्ट लेंगे। फिर उसमें plus zero point seven five inches करेंगे तो मेरा अप्रॉक्स थ्री पॉइंट फाइव इंचेस आएगा। वेस्ट आर्ट के लिए जो हमने वन इंच लिया था उसमें मार्क कर लेंगे दोनों side half half inches. One point five inches side margin लूँगी। यहाँ से ऊपर आपको ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इंचेस पे मार्क करना है। हम यहाँ पे हल्का सा कर्व देंगे। यहाँ शोल्डर में ऊपर हाफ इंच मार्जिन लेते हुए कट करेंगे। फर्स्ट हम बैक आर्मोल कट करेंगे, देन एक पीस अलग करके फ्रंट आर्मोल की Cutting करेंगे।
एक बैक पीस अलग करके फ्रंट आर्मोल की Cutting कर लेंगे। अब यहाँ पे हम अपनी बैक नेक मार्क करेंगे। तो यहाँ बैक नेक में आपको जितना हमने लिया था 3.5 इंच विड्थ, उसमें अंदर हाफ इंच लेना है जो कि हमारा मार्जिन में जाएगा। यहाँ बैक नेक डेप्थ में डीप रखूँगी तो मैं यहाँ पे 9 इंचेस लूँगी। यहाँ ऊपर हमने 3 इंचेस नेक विड्थ लिया है, यहाँ नीचे हम हाफ इंच कम लेंगे और यहाँ हम नेक यू शेप मार्क करेंगे। सेम लाइनिंग पीस को हम आउटर साड़ी फैब्रिक में कट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने साड़ी फैब्रिक को डबल फोल्ड करके रखा है। यहाँ फर्स्ट हम अपना बैक पार्ट कट करेंगे। यहाँ आपको नेक कट नहीं करनी है, जस्ट आर्मोल और वेस्ट कट करेंगे। देन एक पीस अलग करके फ्रंट की Cutting करेंगे। अब बचे हुए फैब्रिक में से हम अपनी स्लीव कट करेंगे। तो मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड करके रखा है। यहाँ हम चूड़ीदार स्लीव बना रहे हैं तो इसकी टोटल लेंथ मैं यहाँ पे 31 इंच रेडी करूँगी, प्लस 1 इंच करके लेंगे जो कि हमारा 1 इंच हैम फोल्ड में जाएगा। यहाँ हम नीचे लॉन्ग स्लीव जितनी हम लेंथ लेते हैं 21 इंचेस वो मार्क करेंगे। अब आप यहाँ नीचे देख सकते हैं हमने चूड़ी के लिए 11 इंचेस एक्स्ट्रा लिया है। अब यहाँ पे हम अपनी एल्बो लेंथ मार्क करेंगे। इसके लिए इस लाइन का मिड पॉइंट लें, फिर उसमें प्लस 1 इंच करें तो यहाँ पे 11.5 इंचेस आएगा। अब इन लाइंस को हम सीधा कर लेंगे। यहाँ हम 3 इंच पे अपनी केप हाइट मार्क करेंगे। यहाँ पे हम अपना आर्मोल राउंड मार्क करेंगे। तो टॉप पे हमने 7 इंचेस लिया था, उतना ही मार्क करेंगे। अब यहाँ पे हमारा एल्बो राउंड आएगा। तो यहाँ पे एल्बो राउंड मेरा 10 इंचेस है, उसका हमें हाफ लेना है। तो यहाँ पे मैं 5 इंच पे मार्क करूँगी। यहाँ पे हमारा ब्रेस्ट राउंड आएगा जो कि मेरा 8 इंचेस है, उसका हम हाफ लेंगे 4 इंचेस। इस मेज़रमेंट से अगर आप स्लीव कट करते हैं तो आपकी बहुत अच्छी फिटिंग आएगी। 1.5 इंच साइड मार्जिन लेंगे। अब इस लाइन को हम इक्वली 3 पार्ट में डिवाइड करेंगे। यहाँ से हाफ इंच अबव मार्क करेंगे और यहाँ से quarter inch down. Front armhole curve की मार्किंग कर लेंगे। थोड़ा बाहर की तरफ लेते हुए बैक आर्मोल की भी मार्किंग कर लेंगे। फर्स्ट यहाँ पे हमें बैक आर्मोल कट करना है, देन हम स्लीव को ओपन करके फ्रंट आर्मोल डेप्थ की Cutting करेंगे। यहाँ नीचे हैम में 1 इंच डबल फोल्ड कर लेंगे। देन हम स्लीव की जो हमारी साइड्स है उसे ज्वाइन कर लेंगे। फ्रंट नेकलाइन हम इस बुकरम फ्यूजिबल इंटरफेसिंग में कट करेंगे। तो मैंने इसे सिंगल फोल्ड करके रखा है।
नेक विड्थ यहाँ पे मैं 3.5 इंचेस लूँगी एंड फ्रंट नेक डेप्थ मैं यहाँ पे 7.5 इंचेस लूँगी। यहाँ से नीचे 5 इंच पे मार्क करेंगे, देन यहाँ से अंदर की साइड हाफ इंच लेंगे। इस लाइन का मिड पॉइंट मार्क करके हल्का सा कर्व देंगे हाफ इंच ऊपर लेते हुए। साइड से वन इंच लेंगे। आयरन करके इसे फैब्रिक में स्ट्रिप कर देंगे। देन इसके साइड में हाफ इंच मार्जिन लेते हुए कट कर लें। यहाँ टॉप का हम फ्रंट पीस लेंगे तो यहाँ मैंने लाइनिंग एंड आउटर फैब्रिक को साथ में रखा है। राइट सीधी साइड यहाँ मैंने ऊपर की साइड रखी है। यहाँ नेक लाइन के एज में पूरे में हमें स्टिच करना है, ध्यान रखें इसके ऊपर कोई स्टिच ना आए। तो यहाँ मैंने इसे जॉइन कर दिया। अब क्वार्टर इंच मार्जिन रखते हुए हम अंदर की साइड कट कर लेंगे। पूरे कर्व में स्मॉल कट्स देंगे ताकि ये दूसरी साइड इजीली टर्न हो जाए। यहाँ जो हमने हाफ इंच साइड में छोड़ा था इसे अंदर की साइड टर्न करते हुए इसके ऊपर एक स्टिच करेंगे। ये आप पहले ही कर लें। अब इसे हम अंदर की साइड टर्न करेंगे और इस पर एक बार अच्छे से आयरन कर लेंगे। अब यहाँ अंदर की साइड जो हमारा मार्जिन फैब्रिक है इसे स्ट्रिप की तरफ करते हुए बिल्कुल इसके एज में पूरे में एक स्टिच करना है। अब हम बैक नेक लाइन फिनिश करेंगे। इसके लिए जो हमारी साड़ी जो आउटर फैब्रिक है उसकी राइट सीधी साइड मैंने अंदर की साइड रखी है। अब यहाँ पे मैं डोरी अटैच करूँगी। यहाँ मैंने 25 इंचेस लॉन्ग ये रेडीमेड डोरी ली है। यहाँ ऊपर से 2 इंचेस पे हम ये डोरी अटैच करेंगे। हाफ इंच मार्जिन में पूरी नेकलाइन स्टिच कर लेंगे। यहाँ भी पूरी नेकलाइन में हम स्मॉल कट्स देंगे, देन राइट साइड इसे टर्न कर लेंगे। अब यहाँ जो अंदर की साइड हमारा मार्जिन फैब्रिक है इसे लाइनिंग की साइड करते हुए इसके एज में पूरे में स्टिच कर लेंगे। हमारे अंदर लाइनिंग मूव ना हो तो आप इसकी साइड्स में स्टिच कर सकते हैं पूरे में। इस वजह से हम इसके शोल्डर जॉइन करेंगे।
अब यहाँ पे इसके वेस्ट डांट स्टिच कर लें। एंड में इस चीज़ का ध्यान रखें, हमें बैक स्टिच नहीं करना है। यहाँ डार्ट के एंड में आपको थोड़ा थ्रेड छोड़ना है जिसे हम टाई करेंगे। इससे जो हमारी आगे की साइड डार्ट पॉइंटेड नहीं लगती एंड ये इजीली ओपन भी नहीं होती। इस डार्ट को अंदर की साइड करते हुए एक स्टिच करेंगे। यहाँ पूरी फ्रंट नेक लाइन में मैं ब्लाइंड हैंड स्टिच तुरपाई कर लूँगी। अब यहाँ lining skirt and outer skirt की जो हमारी हेम है इसे हाफ इंच डबल फोल्ड कर लेंगे। यहाँ आउटर स्कर्ट जो हमारी साड़ी फैब्रिक है उसमें मैं पीको करूँगी। यहाँ मैंने लाइनिंग स्कर्ट के ऊपर आउटर स्कर्ट रखी है। अब हम इसे टॉप पार्ट के साथ ज्वाइन करेंगे। इस वे से इसे टॉप पार्ट के साथ ज्वाइन कर लेंगे हाफ इंच मार्जिन में। सेम वे से बैक पार्ट भी ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ लेफ्ट साइड मैं इनविजिबल जिप अटैच करूँगी, ये ऑप्शनल है। यहाँ ऊपर से हमें टू इंच पे मार्क करना है, देन हमें टेन इंच की ओपनिंग छोड़नी है जिसमें हमारी जिप अटैच होगी। ये इनविजिबल जिप अटैच करने की वीडियो भी मैंने अलग से शेयर की है, आप जाके देख सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूँगी।
यहाँ नीचे से भी हमें टू इंच लेना है, तो यहाँ पे करीब हमें ऊपर से टू इंच एंड नीचे से टू इंच इन दोनों ड्रेस को साथ में स्टिच करना है। देन हमें लाइनिंग स्कर्ट को हटाते हुए जस्ट आउटर स्कर्ट को स्टिच करना है। देन आउटर स्कर्ट को अंदर की साइड डालते हुए हमें लाइनिंग स्कर्ट स्टिच करना है। तो यहाँ हमें नीचे से दोनों को अलग अलग स्टिच करना है। तो यहाँ वेस्ट से नीचे करीब हमें एट इंच तक इन दोनों ड्रेस को साथ में स्टिच करना है। तो राइट साइड भी हम मार्किंग कर लेंगे एट इंच पे। यहाँ से नीचे हम दोनों स्कर्ट को सेपरेट स्टिच करेंगे। यहाँ इनविजिबल जिप अटैच करने के लिए मैंने आपको बताया जो हमारे ये फोल्डेड जिपर टीथ होते हैं इसमें आयरन करके इन्हें ओपन करना होता है। देन इस जिप को अटैच करेंगे तो आपकी जो जिप है बिल्कुल इनविजिबल वे में लगेगी। आप राइट साइड देख सकते हैं जो हमारी जिप है वो बिल्कुल भी विजिबल नहीं हो रही है और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगी है। अब हम अपने स्लीव अटैच करेंगे तो स्लीव की जो हमने साइड थी वो स्टिच कर दिया और स्लीव को हमने आगे की साइड सीधा कर लिया है। तो ये जो ड्रेस है हमने इसकी रॉन्ग उल्टी साइड रखी है और स्लीव हम यहाँ पे सीधी राइट साइड डालेंगे इसके अंदर और पूरी गोलाई में हमें हाफ इंच पे स्टिच करना है। अगर ये मेरी वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही हो तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। And thanks for watching guys, hope you like my video. If you do please don't forget to like, subscribe and share. And I will see you soon. Until then take care, bye bye.